अस्सलाम वालेकुम learners, this is exercise 4.1 short question. Question number one जो कि शॉर्ट क्वेश्चन है, इसके 14 पार्ट्स हैं। तो पहला पार्ट स्टार्ट करते हैं। तो पार्ट नंबर वन से लेके पार्ट नंबर ट्वेल्व तक आपको डेल फाई फाइंड करना है। इसको gradient फाई भी बोलते हैं और ये जो डेल है इसको नेबला भी बोला जाता है। ये एक वेक्टर डिफरेंशियल ऑपरेटर है जिसको आ, हम इस तरह लिखते हैं, del equal curly by curly x i plus curly by curly y j plus curly by curly z k. ये कोई वेक्टर नहीं है, ये वेक्टर डिफरेंशियल ऑपरेटर है, जैसे कि डेरिवेटिव और इंटीग्रेशन होते हैं। तो आपने जस्ट इसको डेल इस पर फाई पे अप्लाई करना है। तो डेल फाई जब निकालेंगे तो ये आ जाएगा curly by curly x, phi की वैल्यू है साइन एक्स कोस हाइपरबोलिक वाई, उसको यहाँ पुट कर लेंगे, cos hyperbolic y i plus curly by curly y, phi की value sine x cos hyperbolic y j plus curly by curly z of sine x cos hyperbolic y k. इसे बोलते हैं पार्शियल डिफरेंशियल। तो पार्शियल डिफरेंशिएशन में क्या होता है कि आपके पास जो वेरिएबल है जस्ट उसकी रिस्पेक्ट डिफरेंशिएशन होगी, जो दूसरा वेरिएबल है वो एज अ कांस्टेंट एक्ट करेगा। इट मीन्स कि यहाँ पे कोस हाइपरबोलिक वाई कांस्टेंट है और जस्ट साइन एक्स का डेरिवेटिव लेंगे। साइन एक्स का डेरिवेटिव कोस एक्स होता है तो कोस एक्स आ जाएगा और cos hyperbolic y as a constant साथ आ जाएगा। प्लस यहाँ पे क्योंकि विद रिस्पेक्ट टू वाई आपने करना है तो साइन एक्स कांस्टेंट होगा और कोस हाइपरबोलिक वाई पे डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो साइन एक्स वैसे ही आ जाएगा, कांस्टेंट है क्योंकि, और कोस हाइपरबोलिक वाई का साइन हाइपरबोलिक वाई होता है डिफ्रेंशिएशन। प्लस यहाँ पे देखें विद रिस्पेक्ट टू जेड है तो यहाँ पे जेड का कोई भी फंक्शन नहीं है जो विद रिस्पेक्ट टू जेड हो सके, तो ये दोनों क्योंकि कॉन्स्टेंट्स हैं तो इसका आंसर हो जाएगा ज़ीरो के। सिंपली यहाँ पे इसका ये आंसर फर्स्ट पार्ट का आ जाएगा। सेकंड पार्ट में आपको जो फाई है cos x cos hyperbolic y given है। अच्छा, यहाँ पे एक जो आपने बात याद रखनी है, ये इंटरव्यू में भी डिफरेंट पूछी जाती है कि जो डेल फाई है इसका आंसर क्या आता है। एक्चुअली जो डेल है, gradient है, वो स्केलर भी अप्लाई होता है और इसका आंसर एक वेक्टर आता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है और इसको डिफरेंट इंटरव्यूज़ में पूछा जाता है। और यहाँ पे डेल फाई जो है इसको ग्रेड फाई भी कहते हैं या gradient फाई भी बोलते हैं या gradient ऑफ स्केलर फंक्शन बोलते हैं। दिस इज फाई जो है ये फाई स्केलर फंक्शन है। यहाँ पे यहाँ पे इसको लिख लेंगे, कोस एक्स का सिर्फ डेरिवेटिव आएगा, कोस हाइपरबोलिक वाई कांस्टेंट रहेगा, कोस एक्स का होता है जी माइनस साइन एक्स और कोस हाइपरबोलिक वाई वैसे ही आ जाएगा, दिस इज आई कंपोनेंट, और यहाँ पे कोस एक्स वैसे ही रहेगा और कोस हाइपरबोलिक वाई का डेरिवेटिव आएगा sine hyperbolic y j component plus इसमें जेड कोई भी नहीं है तो ये पूरा का पूरा कांस्टेंट हो जाएगा और ये ज़ीरो के आ जाएगा। तो फाइनल आंसर आ जाएगा minus sine x cos hyperbolic y i plus cos x sine hyperbolic y j.
आंसर। थर्ड पार्ट में जो फाई है स्केलर फंक्शन वो गिवन है एक्स वाई जेड, तो इसका विद रिस्पेक्ट टू एक्स करेंगे तो एक्स का डेरिवेटिव आ जाएगा वन और साथ जो वाई जेड है वो कांस्टेंट में आ जाएगा। आई प्लस यहाँ पे एक्स कांस्टेंट है, जेड भी कांस्टेंट है और वाई का डेरिवेटिव आ जाएगा one, J component plus x constant है, वाई कांस्टेंट है और जेड का डेरिवेटिव आ जाएगा कर्ली बाय कर्ली जेड और कर्ली जेड वन के। तो ये जस्ट आंसर आ गया इसका, Y Z I plus X Z J plus X Y K, this is answer. तो ये है जी फोर्थ पार्ट जिसमें आपको स्केलर फंक्शन दिया है phi equal to x square y cube z square. तो मैंने यहाँ पे सेपरेट करके लिख लिया इसको, और यहाँ पे देखें वाई क्यूब जेड स्क्वायर ये कांस्टेंट है, ये बाहर आ जाएगा और जस्ट हम कर्ली बाय कर्ली एक्स लेंगे एक्स स्क्वायर का। इसी तरह यहाँ पे एक्स स्क्वायर और जेड स्क्वायर बाहर आ जाएगा और जस्ट डेरिवेटिव आएगा वाई क्यूब का, और यहाँ पे x square y cube constant है और curly by curly z of z square only. तो ये वाई क्यूब जेड स्क्वायर इसका डेरिवेटिव आएगा two x, three y square power rule से, और इसका आ जाएगा टू जेड। इसको थोड़ा अरेंज करके लिख लेते हैं। तो अरेंज करने के बाद ये इसका फाइनल आंसर आ जाएगा। फिफ्थ पार्ट में फाई इक्वल है sine x plus y square minus z, x plus y square minus z जो है वो साइन का एंगल है। अब यहाँ पे इसका रिस्पेक्ट टू साइन का डेरिवेटिव लेंगे तो वो आ जाएगा कोज और एंगल वैसे ही आ जाएगा। और फर्दर जैसे कि आपको पता है कि एंगल का डेरिवेटिव लिया जाता है तो curly by curly x of x plus y square minus z, इस तरह बाकियों का भी डेरिवेटिव ले लेंगे। तो यहाँ देखें सबका जो डेरिवेटिव है, फर्स्ट डेरिवेटिव तो कोज आ गया, उसके बाद फर्दर जो फंक्शंस का डेरिवेटिव लेना है उसके एंगल का तो वो अलग। अब यहाँ से ये देखें ये सबका कांस्टेंट आ गया, कॉमन आ जाएगा cos of x plus y square minus z, ये कॉमन आ जाएगा। अब देखें यहाँ पे कर्ली बाय कर्ली एक्स हिस्सा लेंगे तो यहाँ से आ जाएगा एक्स का डेरिवेटिव आ जाएगा वन और बाकी वाई और जी क्योंकि कांस्टेंट आएंगे इस हिसाब से तो वो ज़ीरो हो जाएगा। अम, इसको आप इस तरह से रख लें, ये आई कंपोनेंट है प्लस इसका यहाँ पे लेंगे तो ये एक्स का डेरिवेटिव ज़ीरो प्लस इसका आ जाएगा टू वाई और माइनस जेड का ज़ीरो, जे कंपोनेंट प्लस यहाँ पे इसका लें एक्स का डेरिवेटिव ज़ीरो, वाई स्क्वायर का भी ज़ीरो और माइनस जेड का माइनस वन, ये आ जाएगा के कंपोनेंट। इसको ओपन कर लेते हैं तो ये आ जाएगा cos x plus y square minus z और ये आ जाएगा I one आई मतलब, और प्लस टू वाई जे और माइनस के।
ये इसका आंसर आ जाएगा। तो सिक्स पार्ट में फाइव है x square plus tan x y z, तो इसका फर्स्ट लेंगे करली, करली विद करली एक्स, तो ये आ जाएगा एक्स का डेरिवेटिव एक्स स्क्वायर का two x plus tan x y z का डेरिवेटिव होता है secant square x y z, और फर्दर इसका डेरिवेटिव लेंगे इसके एंगल का जो कि एक्स वाई जेड है, इसका दोबारा डेरिवेटिव लेंगे with respect to x curly by curly x of x Y Z, ये आई कंपोनेंट हो जाएगा। प्लस यहाँ पे देखें विद रिस्पेक्ट टू वाई करना है तो एक्स स्क्वायर तो बिल्कुल ज़ीरो हो जाएगा, plus tan x Y Z का आ जाएगा secant square x Y Z, और आगे फर्दर डेरिवेटिव लेंगे विद रिस्पेक्ट टू वाई इसके एंगल का एक्स वाई जेड का, ये हो जाएगा जे कंपोनेंट। प्लस यहाँ पे इसी तरह एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव बिल्कुल ज़ीरो हो जाएगा क्योंकि वो कांस्टेंट है, और यहाँ पे टेन एक्स वाई जेड का secant square x Y Z और curly by curly z of x Y Z angle का डेरिवेटिव दोबारा से लिया जाता है। अब इसको थोड़ा सा अरेंज कर लेते हैं, ओपन कर लेते हैं। Two x plus secant square x Y Z और इसका जो है आ जाएगा एक्स का वन आ जाएगा और जस्ट वाई जेड बचेगा, वाई जेड, ये हो गया आई कंपोनेंट। प्लस इसका भी secant square x Y Z बचेगा और यहाँ पे एक्स और जेड जो है वो कांस्टेंट है, ज़ीरो नहीं होंगे क्योंकि उसके अंदर वेरिएबल एक मौजूद है, तो वाई और वाई का डेरिवेटिव हो जाएगा वन, तो ये जे कंपोनेंट आ जाएगा। Plus secant square x Y Z और यहाँ पे एक्स और वाई कांस्टेंट है वो आ जाएंगे और जेड का डेरिवेटिव आ जाएगा वन, तो ये आ जाएगा के। इसको थोड़ा सा अरेंज करने के बाद ये इसका फाइनल आंसर आ जाएगा। अरेंज किस तरह किया कि जो वाई जेड आगे था इसको पीछे ले गया ताकि वो लगे कि secant square x Y Z में जस्ट एक्स वाई जेड इसका एंगल है, अगर इसको हम इसके आगे लिखेंगे तो ऐसा लगेगा कि एक्स वाई जेड के साथ वाई जेड भी इसके एंगल में मौजूद है, तो इसलिए वाई जेड को स्टार्टिंग पे लेके आएंगे। सेवन्थ पार्ट से लेके फर्दर ट्वेल्थ पार्ट तक यहाँ पे आर वेक्टर में आपको दिया हुआ है। तो जब आर वेक्टर का डेल लेते हैं तो ये थोड़ा बहुत डिफरेंट हो जाता है बाकियों से। ये किस तरह से कि जब आप इसका डेल लेंगे तो आपने इसको ओपन नहीं करना है, जस्ट वैसे ही आंसर दे देता है। तो एल एन ऑफ आर का जो फर्स्ट डेरिवेटिव लेंगे, आर यहाँ पे जो ये मैग्नीट्यूड का साइन डाला हुआ है क्योंकि जो, अ, डेल है gradient है वो सिर्फ स्केलर फंक्शन का लिया जा सकता है, अगर वेक्टर हुआ तो उसका gradient नहीं लिया जा सकता। तो यहाँ पे आ जाएगा वन ओवर आर मैग्नीट्यूड, क्योंकि एल एन ऑफ आर का first L N of one over R और फर्दर डेरिवेटिव लिया जाता है उसके जो एल एन के बेस होती है उसका। तो यहाँ पे आ जाएगा वन ओवर आर मैग्नीट्यूड और डेल आर का आपके पास होता है R vector over R magnitude. ये आप, अ, जो है रिजल्ट यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे कि डेल ऑफ आर मतलब कि आर मैग्नीट्यूड इक्वल होता है R vector over R magnitude के। ये जितने भी आगे क्वेश्चन करेंगे पूरे एक्सरसाइज में वहाँ पे ये वाली चीज़ बार बार यूज़ होगी, तो आपने ये रिजल्ट याद कर लेना है। इसका प्रूफ भी है, अगर आप चाहें तो वो, अ, देख सकते हैं।
तो इसका आ जाएगा answer r vector over r square या आर मोड का स्केयर, बात एक ही है, आर स्केयर आंसर आ जाएगा। इसके ऊपर लिखते हुए आप आर के ऊपर वेक्टर और मैग्नीट्यूड लाजमी शो करें ताकि पता लगे कि वेक्टर और मैग्नीट्यूड जो सिंपल स्केलर है वो कौन सा है और जो वेक्टर है वो कौन सा है, ताकि मिक्स ना हो। एट्थ पार्ट में फाई इक्वल है वन ओवर आर के। अब क्योंकि इसके ऊपर वेक्टर देखे नहीं डला हुआ तो इसका मतलब कि ये उसकी मैग्नीट्यूड है। तो del phi equal to del of one over r both side लिया हमने और इसके बाद इसको लिखा जा सकता है del of r power minus one. अब पावर रूल आपको पता है जैसे होता है, माइनस वन साइड पे आएगा, पावर माइनस एक माइनस होगी पावर में से और डेल लेंगे बेस का जो कि आर है। इसको लिखा जाएगा minus one r power minus two. जैसे कि मैंने पहले बताया कि डेल ऑफ आर जो है वो इक्वल होता है r vector over r magnitude के, तो यहाँ पे लिखा जाएगा माइनस वन और माइनस इसके साथ आर के साथ होगा r vector over r square नीचे आ जाएगा और ये नीचे आर साथ है, तो ये बनेगा minus r vector over r cube. तो ये वेक्टर है और ये इसकी मैग्नीट्यूड है, मतलब स्केलर है, तो ये इसका आंसर आएगा। नाइन्थ पार्ट में भी आपने डेल अप्लाई करना है, ये मैंने सब पे अलग अलग अप्लाई कर दिया है और यहाँ पे डेल ऑफ आर स्क्वायर में इसको पावर रूल से अप्लाई करेंगे। पावर रूल यूज़ करते हुए यहाँ पे आ जाएगा two r two minus one और फर्दर बेस का डेरिवेटिव जो कि आर है प्लस एल ऑफ आर का आ जाएगा वन ओवर आर और डेल ऑफ आर प्लस ये आ जाएगा power rule two sine r power two minus one और आगे आ जाएगा डेल ऑफ साइन आर मतलब कि बेस का डेरिवेटिव। तो इसको लिखेंगे टू आर और डेल आर को लिखा जा सकता है r vector over r magnitude plus one over r, ये भी है r vector over r magnitude plus two sine r और साइन आर का हो जाता है जी कोस आर डेरिवेटिव और फर्दर इसके एंगल का डेरिवेटिव जो कि आर है डेल आर ले लेंगे। तो ये आ जाएगा two r r vector over r magnitude plus one over r r vector over r magnitude plus two sine r cos r और डेल आर का r vector over r magnitude होता है। तो यहाँ से r vector over r magnitude common आ जाएगा, ये इसका आंसर आ जाएगा। यहाँ जो टेंथ पार्ट में टेन आर और सीकेंट आर का आपने लेना है डेल, तो ये टेन आर का जो डिफ्रेंसिएशन होती है वो होती है सीकेंट स्क्वायर आर और फर्दर बेस एंगल का derivative del r plus secant r की डिफ्रेंसिएशन होती है सीकेंट आर टेन आर और आगे इसका एंगल का डेरिवेटिव मतलब डेल्टा। तो ये आ जाएगा सीकेंट स्क्वायर आर और डेल आर का दोबारा वही यूज़ करेंगे r vector over r magnitude result plus secant r tan r और ये भी आ जाएगा r vector over r magnitude. तो simple r vector over r magnitude जो है वो कॉमन आ जाएगा R vector over R magnitude, ये आंसर आ जाएगा। तो जी इलेवेंथ पार्ट में भी आपको फंक्शन दिया हुआ है आर में, और इसके ऊपर आप देखें पा-, पहले पावर रूल लगेगा, उसके बाद फर्दर क्वोशेंट रूल लगेगा। पहले पावर रूल अप्लाई करने के लिए पावर जो है वो साइड पे आ जाती है और पावर में से एक माइनस होगा, बेस वैसे ही रहेगी और फर्दर डेरिवेटिव लिया जाएगा बेस का। ये आ जाएगा minus one by two R square minus one over R square plus one. इसका यहाँ पे लेंगे एलसीएम, तो ये हो जाएगा two minus one minus two delta, um, sorry this is one by two और यहाँ पे आएगा वन माइनस टू। और यहाँ पे इसको लगाएंगे क्वोशेंट रूल, जो कि होता है नीचे वाले का स्क्वायर, नीचे वाला आएगा साइड पे और डेल्टा लेंगे ऊपर वाले का, दरमियान में आएगा माइनस, ऊपर वाला वैसे ही आएगा और डेल्टा लेंगे नीचे वाले का, ये आ जाएगा। अब इसका आगे लेना डेरिवेटिव, तो equal to minus one by two R square minus one, this is ये वन बाई टू है by mistake, one by two R square minus one over R square plus one, ये वन माइनस टू हो जाएगा माइनस वन ओवर टू, और यहाँ पे इसको हटा देते हैं, ये हमने अप्लाई कर दिया, और यहाँ पे आ जाएगा R square plus one whole square R square plus one, इसका लेंगे तो ये बनेगा टू आर और आगे delta R minus R square minus one, इसका भी आ जाएगा टू आर और साथ डेल्टा आर। अब इसको लिखते हैं आगे, ये आ जाएगा one by two R square minus one over R square plus one power minus one by two, और देखिए यहाँ पे R two R delta R दोनों में से कॉमन आ रहा है तो कॉमन ले लेते हैं। Two R delta R common लेने के बाद यहाँ पे क्या बचेगा आर स्क्वायर प्लस वन और ये बचेगा minus R square minus minus plus one over R square plus one whole square. यहाँ से ये कैंसिल हो जाएगा आर स्क्वायर और आर स्क्वायर, ये बच जाएगा one by two R square plus one over R square minus one. इसको उल्टा कर देंगे तो पावर आपकी वन बाई टू हो जाएगी, माइनस वन बाई टू से प्लस वन बाई टू हो जाएगी। ओके, पावर को ऊपर नीचे नहीं करना, जो उसकी बेस है उसको आप शफल करेंगे तो पावर प्लस हो जाएगी। तो यहाँ पे, अ, टू आर और ये टू बचा, ये डेल्टा आर है और ये भी टू बचा over R square plus one whole square. आप देखें जी ये जो टू है ये इससे कैंसिल हो गया, ये वाला टू भी कैंसिल हो सकता है और ये आ जाएगा R square plus one over R square minus one power one by two, ये आ जाएगा टू आर और डेल्टा आर आपको पता है क्या होता है, R vector over R magnitude.
तो ये जो आर है और ये आर है, ये दोनों मैग्नीट्यूड्स हैं तो ये कैंसिल हो जाएंगे और इसको लिखा जा सकता है टू आर वेक्टर ओवर, अब देखें ये है r square minus one power one by two और ये है r square plus one power two, और ये जो r square plus one power one by two है इसको नीचे लेके आएंगे तो ये हो जाएगा r square plus one power minus one by two. Okay, तो यहाँ पे इसको फर्दर सिंप्लीफाई करते हैं थोड़ा सा और, तो ये आ जाएगा two r over r square minus one की पावर वन बाई टू, और ये क्योंकि बेसिस सेम है तो इनकी पावर्स ऐड हो जाएंगी, एक की पावर है टू, एक की पावर है माइनस वन बाई टू, तो इनकी पावर्स को हम कर लेते हैं plus r square plus one की power two minus one by two, तो टू टू ज़ा फोर माइनस वन थ्री बाई टू। ये square root, अ, वन बाई टू है तो इसको स्क्वायर रूट में लिखा जा सकता है और इसकी पावर को सिंप्लीफाई करने के बाद ये थ्री बाई टू आ जाएगा, ये इसका फाइनल आंसर बनेगा। ट्वेल्थ पार्ट में, अ, ये sine of one minus r one plus r square root दिया हुआ है, तो पहले हम पावर नहीं अप्लाई करेंगे क्योंकि पहले है साइन उसके बाद पावर है, तो पहले साइन का डेरिवेटिव लगाएंगे। साइन का डेरिवेटिव होता है कोस, ये वैसे ही आ जाएगा क्योंकि ये इसका एंगल है, और फर्दर डेरिवेटिव लेंगे इसके एंगल का one minus r one plus r power one by two. अब ये तो वैसे ही आ जाएगा cos of one minus r one plus r, इसको स्क्वायर रूट लिखा जा सकता है क्योंकि one by two square root होता है। अब ये देखें ये अब आ गई पावर, तो इससे पावर रूल लगेगा। पावर रूल कैसे लगता है, one by two power side पे आएगी, पावर में से एक माइनस हो जाएगा और फर्दर डेरिवेटिव लिया जाता है जो कि जिसके ऊपर पावर होती है उसका दोबारा डेरिवेटिव लिया जाता है। तो इसको लिखेंगे ऐसे one by two minus one हो जाएगा माइनस वन बाई टू, और इसके ऊपर दोबारा जब डेरिवेटिव अप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा one plus r quotient rule, इसका स्क्वायर वन प्लस आर और डेल्टा लेंगे वन माइनस आर का, माइनस वन माइनस आर वैसे ही आ जाएगा और डेल्टा लेंगे वन प्लस आर का। अगेन पावर यहाँ माइनस वन बाई टू है तो इसको अगर हम ऊपर नीचे कर दें, उसकी बेस को उल्टा कर दें तो पावर हो जाएगी प्लस वन बाई टू, और यहाँ पे इसका लेते हैं ये वन प्लस आर वैसे ही आ जाएगा और इसका जब डेल्टा लेंगे तो ये आएगा minus one minus one minus r, इसका डेल्टा लेंगे तो ये आ जाएगा वन, और आगे लेते हैं डेल्टा आर क्योंकि आगे बेस का डेरिवेटिव भी आएगा तो डेल्टा आर भी साथ आएगा, और यहाँ भी डेल्टा आर क्योंकि आर का डेरिवेटिव तो वन हो गया लेकिन आगे उसका डेल्टा आर भी लेंगे।
इसमें से डेल्टा आर कॉमन ले लेते हैं और यहाँ पे आएगा, अब माइनस वन को वन प्लस आर से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा माइनस वन माइनस आर और ये minus one minus minus plus r over one plus r square. ये आर और ये आर कैंसिल हो जाएगा, ये बचेगा माइनस टू और डेल्टा आर बनेगा r vector over r magnitude. अब ये जो टू है इस टू से कैंसिल हो जाएगा, ये बचेगा माइनस आर वेक्टर ये वाला ओवर आर मैग्नीट्यूड, और इसके अलावा ये वन माइनस आर इसका कर लेंगे स्क्वायर रूट क्योंकि वन बाई टू है। अब वन प्लस आर के ऊपर ये वन बाई टू है और ये वन प्लस आर की पावर टू है, तो इसको इकट्ठा कर लेते हैं। वन प्लस आर की पावर ये टू और ये वन बाई टू, जब ये नीचे आएगी तो ये हो जाएगी माइनस वन बाई टू, तो बाकी आ जाएगा cos of one minus r over one plus r. अब two minus one by two करेंगे तो टू टू ज़ा four minus one three by two, ये थ्री बाई टू बनेगा, तो ये इसका फाइनल आंसर आ जाएगा। तो ट्वेल्थ पार्ट तक वो ख़त्म हो गई जहाँ पे आपने डेल फाई लेना था। अब आपने ये प्रॉपर्टी प्रूव करनी है कि del phi plus u equal होता है del phi plus del u के। तो यहाँ इसकी लेफ्ट हैंड साइड ले लेते हैं del of phi plus u. अब इसके ऊपर डेल की प्रॉपर्टी अप्लाई, डेल का फॉर्मूला अप्लाई कर देते हैं इस तरह से। अब यहाँ पे क्या होगा कि हम इसको सेपरेट कर सकते हैं, curly phi over curly x i plus curly u over curly x i. इसी तरह ये आ जाएगा curly phi over curly y j. तो यहाँ पे इसको हमने ओपन कर दिया, तो इसको हम ये जो, अ, फाइव वाले हैं इनको सेपरेट कर लेते हैं। ये आ जाएगा curly phi over curly x i plus curly phi by curly y j plus curly phi by curly z k. इसी तरह इनको कर लेते हैं सेपरेट, ये सेपरेट कर लिया। अब ये देखें ये बन गया डेल फाई, ये कंप्लीट डेल फाई बन गया प्लस ये बन गया del u. This is right hand side, hence proved. Question number fourteen जो है वो एक्चुअली डेल्टा का नहीं है, gradient का नहीं है, आ, ये डाइवर्जेंस का है क्योंकि इसमें डॉट है और कभी भी, आ, जो है आप आर वेक्टर का, आ, gradient नहीं ले सकते, उसका डाइवर्जेंस आता होता है। तो इसका मतलब है ये कि नेक्स्ट एक्सरसाइज का क्वेश्चन है, लेकिन उन्होंने इस एक्सरसाइज में डाला, लेकिन फिर भी हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे आ जाएगा r cube del dot r plus r dot del r cube, इस तरह से लिखा जाएगा। तो ये r cube del dot r, अब डेल डॉट आर क्या होता है, एक्चुअली आर क्या होता है आपके पास, x i plus y j plus z k, और डेल क्या होता है, ये है। तो मतलब कि डेल और आर का डॉट प्रोडक्ट लेना है, curly over curly x i plus curly over curly y j plus curly over curly z k. इसका डॉट लेना है आर के साथ जो कि है x i plus y j plus z k. इसके साथ जब इसका आर लेंगे तो क्या आ जाएगा, curly x curly x over curly x I dot I plus curly y over curly y J dot J plus curly z over curly z K dot K. तो I dot I J dot J और के डॉट के वन हो जाएगा, curly x over curly x हो जाएगा one plus curly y over curly y one हो जाएगा plus curly z over curly z one हो जाएगा, ये आ जाएगा थ्री। इसका मतलब है कि डेल डॉट आर के इसका आंसर आ गया three plus r dot del r cube, इस पे पावर लगेगा तो ये आ जाएगा three R three minus one del R, ये बन जाएगा three r cube plus r dot three r square, del r होता है r vector over r magnitude, तो ये आ जाएगा थ्री आर क्यूब प्लस ये और ये कैंसिल हो जाएगा, नो ये आर वेक्टर है तो ये और ये कैंसिल होगा, ये बन जाएगा थ्री आर और r vector dot r vector, ये वाला आर इस आर वेक्टर के साथ डॉट होगा क्योंकि दो वेक्टर्स का ही डॉट प्रोडक्ट हो सकता है। तो ये बन जाएगा three r cube plus three r, दो सेम वेक्टर्स का डॉट प्रोडक्ट हो जाता है स्क्वायर, जिसको स्क्वायर लिखा जा सकता है। ये आ जाएगा three r cube plus three r cube जो कि इक्वल है सिक्स आर क्यूब के, और ये राइट हैंड साइड है जो कि आपने प्रूव करनी थी, हेंस प्रूव्ड। तो जिस प्रॉपर्टी का हम यूज़ पूरे क्वेश्चंस में करें और जो हम लॉन्ग क्वेश्चंस में भी करेंगे वो प्रॉपर्टी यहाँ मैंने सॉल्व कर दी है। एक्चुअली आर मैग्नीट्यूड होता है square root of x square plus y square plus z square. अब आपने इसका फर्दर डेरिवेटिव लिया अलग अलग करके, तो one over two square root x square plus y square plus z square, ये इसका आ गया पावर रूल से, और आगे जब इसकी बेस का डेरिवेटिव लेंगे विद रिस्पेक्ट टू एक्स तो बचेगा टू एक्स, वाई के रिस्पेक्ट लेंगे तो बनेगा टू वाई, और जेड के रिस्पेक्ट बनेगा टू जेड। अब इसमें से टू कॉमन आ जाएगा और ये बचेगा x I plus y j plus z k, जो कि इक्वल होता है आर वेक्टर, और ये जो x square plus y square plus z square square root है ये होता है आर मैग्नीट्यूड। तो ये प्रूव हो गया कि डेल्टा आर इक्वल होता है r vector over r magnitude के। तो ये तो जी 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 एक्सरसाइज 4.1 के शॉर्ट क्वेश्चन और लॉन्ग क्वेश्चन की भी मैंने वीडियोस अपलोड करनी है और वो मैंने अपलोड करनी है इन सेक्शन फॉर्म, क्योंकि उसके तीन सेक्शंस बनेंगे। तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you so much.